हेलो एवरीवन, तो आज हम बात करेंगे, पहले देखेंगे Nifty और banknifty कौन से इंपॉर्टेंट लेवल है, कहां से आप बाइंग और सेलिंग प्लान कर सकते हैं। उसके बाद हम देखेंगे कि आप क्या पोजिशनल पुट बाय कर सकते हैं, मींस आप कुछ दिनों के लिए पुट बाय कर सकते हैं, अगर हाँ तो कब आप बाय कर सकते हैं, कौन सा लेवल बाय कर सकते हैं, डिटेल में बात करेंगे क्योंकि मार्केट नीचे जा रही है तो काफी लोग कंफ्यूज हैं कि क्या उनको पुट बाय करके होल्ड करनी चाहिए या नहीं, तो उसका आंसर भी मैं बिल्कुल आपको लास्ट पे दूंगा। तो अगर आप देखेंगे यूएस मार्केट ऑलमोस्ट अराउंड 2% नेगेटिव था कल। अगर मैं एसजीएक्स Nifty की बात करूं तो वो 15,668 के आसपास लग रहा है कि खुलेगा। तो चलिए Nifty देखते हैं। अगर आप Nifty देखेंगे, कल की बात करूं मैं अगर मैं, तो कल बहुत से लोग कह रहे थे कि मैंने कहा था 15,670 का लेवल है, वो इजी था बिल्कुल। अगर आप देखेंगे यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट लेवल ये है फर्स्ट वन, अगर उसके बाद अगर आप देखेंगे तो ये एक इंपॉर्टेंट लेवल डेफिनेटली था, यहाँ से बाउंस पॉसिबल था। तो ये दो इंपॉर्टेंट लेवल है अभी। तो चलिए देखते हैं 15 मिनट टाइम फ्रेम में क्या आप प्लान कर सकते हैं। अगर आप 15 मिनट टाइम फ्रेम में देखेंगे तो ये हुआ कल मार्केट में। पहले मार्केट ने इस लेवल से बाउंस दिया जो हमने TELEGRAM चैनल पे भी शेयर किया था। चलिए मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। तो ये देखिए, आपको हमने क्लियरली कहा था कि बाय Nifty 15,800 सी, अगर Nifty 17,035 के आसपास से लेकर 15,700 तक जाए तो वहां से बाउंस ले सकते हैं। लेकिन हुआ क्या मार्केट में, अगर आप देखें यहाँ पे हमने बाकी अपडेट भी शेयर करते रहते हैं। यहाँ पे ये देखिए हमने एक ट्रेड शेयर की थी अपनी जो हमने पुट बाय की थी, तो इसका नाम Trader2investor के नाम से, अगर आपको लिंक चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए मैं बताता हूँ कि क्यों हमने ये व्यू दिया था। तो यही वो इंपॉर्टेंट लेवल था, यहाँ से बाउंस के बाउंस हो सकती थी, लेकिन हुआ क्या, मार्केट एग्जैक्ट वहां पे नहीं आई, लेकिन थोड़ा सा ऊपर that is 750 के लेवल से ही बाउंस होगी। अगर एक बार आपको बाउंस मिल गया, काफी अच्छा बाउंस था ये, अगर आपको एक बार सपोर्ट के आसपास से बाउंस मिल गया तो नेक्स्ट टाइम एक्सपेक्ट मत कीजिए कि वहां से बाउंस होगा। देखिए नेक्स्ट टाइम क्या होगा, मार्केट आई और बिल्कुल डायरेक्टली उससे नीचे चलेगी। तो एक बार ही बाउंस मिलता है आपको वहां से, उसके आसपास से। तो अगर मैं आज की बात करूं तो आपके लिए ये लेवल काफी इंपॉर्टेंट है। अगर मार्केट ने आज 17,035, 15,735 से ऊपर सस्टेन किया, इस लेवल से ऊपर सस्टेन किया यहाँ पे कहीं, तो यहाँ इसके आसपास आपको बाइंग की अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। अदरवाइज आप यहाँ से बाइंग भी कर सकते हैं। ये दो लेवल है आपके लिए बाइंग के। अगर मार्केट इस लेवल को क्रॉस करे तो भी आप बाइंग प्लान कर सकते हैं। आपका टारगेट होगा 920, ये वाला लेवल। अगर मार्केट ने 8 ये वाला हाई क्रॉस किया 830 के ऑलमोस्ट ये, तो मार्केट आपको इजीली 920 मींस 100 पॉइंट्स की मूव आपको मिल जाएगी। अगर यहां से आपने बाइंग की फिर आपका फर्स्ट टारगेट ये होगा, that is around 60-78 points का टारगेट है ये। लेकिन अगर मार्केट 735 से ऊपर सस्टेन ना कर पाई, जैसे कि लग रहा है कि 660 के आसपास खुलेगी, तो फिर ये लेवल काफी इंपॉर्टेंट है।
अगर मार्केट ने इससे नीचे सस्टेन किया तो आपको मार्केट नीचे जाती हुई दिख सकती है और नीचे वाली साइड काफी स्पेस है, मार्केट इजीली 600 या फिर उसके बाद 500 तक जा सकती है। दो टारगेट्स है आपके पास। अगर मार्केट ने 672 के नीचे सस्टेन किया, उससे ऊपर क्रॉस ना कर पाई, तो मार्केट आपको 600 एंड 500 तक जाती हुई दिख सकती है। 600 में भी आज ही आ जाए, 500 हो सकता है एक आधा दिन लग जाए। लेकिन अगर मार्केट ने इससे ऊपर सस्टेन किया तो आप वहां पे सेल का प्लान मत कीजिए, क्योंकि हो सकता है मार्केट एक बाउंस मार जाए और 740 तक आ जाए। तो ये लेवल काफी इंपॉर्टेंट होगा आज के लिए। जहां अगर एसजीएक्स Nifty की ओपनिंग की बात करूं तो उसको देख के ये लेवल काफी इंपॉर्टेंट है। रेस्ट हम आपको TELEGRAM पे अपडेट देते रहेंगे। चलिए अब ऑप्शन चेन देखते हैं। अगर आप ऑप्शन चेन देखेंगे तो क्लियरली बेयरिश है, यहाँ पे शॉर्ट्स कवरिंग चल रही है, यहाँ पे काफी अच्छी हैवी एंड शॉर्ट कवरिंग हुई। इट मींस उनको नहीं लगता कि इस वीक में मार्केट 16,000 का लेवल क्रॉस कर पाएगी। जो सेलर्स हैं उनको नहीं लगता कि 16,000 क्रॉस कर पाएगी इस वीक में, इस एक्सपायरी में मार्केट। और इस साइड देखिए कितना बिल्डअप हुआ, 56 लाख का बिल्डअप, टोटल बिल्डअप 59 लाख, तो काफी अच्छा बिल्डअप है, नॉट बैड। और यहाँ पे बाकी देखिए 27 लाख, 11 लाख, 39 लाख, इन दी मनी 12 लाख, 700 के लेवल के आसपास भी। अगर इस साइड देखेंगे तो 10 लाख, 6 लाख, 2 लाख, यहाँ पे अकेली स्ट्रेंथ दिख रही है 15,500 के आसपास, उससे ऊपर कोई स्ट्रेंथ नहीं है। तो इट मीन्स क्लियरली ये ऑप्शन चेन मुझे बेरिश लग रही है, ठीक है। कॉन्शियस रहिए, लेवल्स के अकॉर्डिंग ट्रेड कीजिए। अगर 670 का लेवल ब्रेक हुआ तो आपको अच्छी खासी मूव मिलने वाली है। तो चलिए अब बात करते हैं bank Nifty की। अगर मैं bank Nifty की बात करूं तो ये दो लेवल काफी क्रूशियल हो सकते हैं। एक तो ये लेवल जो कल का बाउंस था जहां से मार्केट ने बाउंस किया, सेकंड ये लेवल। तो चलिए 15 मिनट टाइम फ्रेम में देखते हैं कैसे आप ट्रेडिंग प्लान कर सकते हैं आज। तो अगर मैं बाइंग की बात करूं तो बाइंग आपकी बनती है इस हाई से ऊपर, जो लास्ट टाइम पे मार्केट ने हाई लगाया, दैट इज 33,500। अदरवाइज अगर आपको बाइंग करनी, मार्केट मुझे लग रहा है इस लेवल के आसपास ही खुलेगी 33,176। अगर मार्केट ने इससे ऊपर सस्टेन किया तो आप बाइंग का प्लान कर सकते हैं, लेकिन अगर इससे नीचे सस्टेन किया तो आपको इजीली अराउंड 150 पॉइंट की मूव मिल जाएगी। अगर मार्केट ने इससे नीचे सस्टेन किया तो मार्केट आपको 33,000 जाती हुई दिख सकती है। हाँ, लेकिन 33,000 जब टच करेगी, अगर आप एक स्काल्पर हैं तो आप यहाँ से बाइंग का प्लान कर सकते हैं, आपको इजीली अराउंड 80 टू 100 पॉइंट्स मिल जाएंगे। अगर मैं ऑप्शंस की बात करूं, अगर आप एटीएम के ऑप्शन बाय करेंगे तो आपको अराउंड वहां पे 40 टू 550 पॉइंट्स मिल जाएंगे स्काल्पिंग के लिए 33,000 से। लेकिन अगर आप एक इंट्राडे ट्रेडर हैं तो इससे नीचे सस्टेन करें तो आप पुट बाय कीजिए, यहाँ तक आपका टारगेट होगा। उसके बाद अगर मार्केट ने 33,000 से ऊपर सस्टेन किया फिर मे बी एक बाउंस आ सकता है, अदरवाइज अगर नीचे सस्टेन किया फिर आपको एक फ्री फॉल दिखेगा। 33,000 काफी इंपॉर्टेंट लेवल है, उसके बाद काफी स्पेस है मार्केट के पास, even up to 32,000 level, means 1000 point की स्पेस है, अच्छी खासी मूव मिलेगी अगर 33,000 ब्रेक हुआ तो। चलिए अब ऑप्शन चेन देखते हैं और उसके बाद देखेंगे क्या आप पोजिशनल पुट बाय कर सकते हैं, अगर हाँ तो कब।
तो अगर आप bank Nifty के ऑप्शन चेन देखेंगे तो ऑलमोस्ट सिमिलर ही है Nifty के साथ। यहाँ पे काफी अच्छी वन वाइंडिंग हुई, शॉर्ट कवरिंग हुई, यहाँ पे देख सकते हैं थर्टी फोर थाउजेंड के ऊपर काफी अच्छी शॉर्ट कवरिंग हुई, ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट निकल गए। It means उनको नहीं लगता कि मार्केट इस लेवल को क्रॉस करेगी इस एक्सपायरी में टिल थर्सडे। इस साइड देखेंगे तो काफी अच्छा बिल्टअप है, सिक्सटीन लाख, यहाँ पे फोर्टीन लाख ऐड हुआ, यहाँ पे सिक्स लाख ऐड हुआ, three lakh, three lakh, thirteen lakh, four lakh, in the money three lakh, one lakh, यहाँ पे टू लाख। अगर आप इस साइड आएंगे तो थ्री लाख, थ्री लाख, यहाँ पे ज्यादा स्ट्रेंथ नहीं है, वीक है। अगर एक सपोर्ट का काम करेगा तो ये लेवल करेगा, अगर ये ब्रेक हुआ तो यहाँ पे आ जाएगी मार्केट, ये लेवल सपोर्ट का काम करेगा। तो थर्टी थ्री थाउजेंड का लेवल काफी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से एक बार तो हो सकता है बाउंस हो market, definitely chances are very high. ये थर्टी थ्री थाउजेंड का राउंड ऑफ नंबर भी है, सपोर्ट भी है, तो बाउंस हो सकती है मार्केट यहाँ से। लेकिन अगर ब्रेक हुआ तो काफी अच्छी मूव आने वाली है। तो चलिए बात करते हैं क्या आप पोजिशनल पुट बाय कर सकते हैं, अगर हाँ तो कब कर सकते हैं और कितना टाइम उसको होल्ड कर सकते हैं। चलिए अब मैं चार्ट पे लेके चलता हूँ आपको। तो चलिए पहले Nifty की बात करते हैं कि यार Nifty में आप कब पुट बाय कर सकते हैं। तो अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे एक बहुत ही अच्छा कप एंड हैंडल का पैटर्न बना है, इन्वर्टेड कप एंड हैंडल का पैटर्न बन रहा है, ठीक है, और कहीं ना कहीं बायर्स अपनी स्ट्रेंथ लूज कर रहे हैं। तो अगर मार्केट ने इस लेवल को ब्रेक किया, अगर आपको स्पेस देनी है तो ये कर सकते हैं कि यहाँ पे सिक्स सेवेंटी टू है, आप सिक्स फिफ्टी तक वेट कर सकते हैं। अगर मार्केट सिक्स फिफ्टी ब्रेक करेगी तब तक आपको क्लियर हो जाएगा कि हाँ ये एक अच्छा ब्रेकआउट है। अगर मार्केट ने सिक्स फिफ्टी ब्रेक किया तो आप एक पोजिशनल पुट बाय कर सकते हैं। अगर आप पुट बाय करेंगे तो क्या टारगेट होगा, मैं आपको पुट भी बताऊंगा कौन सी बाय कर सकते हैं आप और उसमें क्या टारगेट्स मिलेंगे आपको, वो भी बात करेंगे। पहले हम चार्ट पे देखते हैं क्या टारगेट्स होंगे, फिर हम ऑप्शन को देखेंगे कि क्या टारगेट्स होंगे, फिर हम bank Nifty की बात करेंगे। तो अगर मैं पुट की बात करूं तो आपको कहां तक टारगेट मिल सकता है? आपका फर्स्ट टारगेट होगा ये वाला लेवल। अगर मैं बात करूं तो first target will be this level, ये यहां तक आ सकती है market. This is around four hundred level, means fifteen thousand six fifty से लेके मार्केट फिफ्टीन थाउजेंड फोर फिफ्टी के आसपास आ सकते हैं। ये फर्स्ट टारगेट होगा। सेकंड टारगेट होगा ये वाला लेवल फिफ्टीन थाउजेंड लेवल। तो अब आपका वे क्या होना चाहिए, अगर आपने यहाँ पे पुट बाय की, आपका स्टॉप लॉस होगा सेवन थर्टी फाइव से ऊपर। मान लीजिए आपने यहाँ पे बाय किया, जब भी मार्केट सेवन थर्टी फाइव को ऊपर क्रॉस करेगी तो आप exit कर देंगे। लेकिन अगर मार्केट ने नीचे जाना शुरू किया तो यहाँ पे आप अपनी हाफ पोजीशन या अपना स्टॉप लॉस ट्रेल कर सकते हैं और अपनी फुल पोजीशन आप यहाँ पे बुक कर सकते हैं। यहाँ पे हाफ कर सकते हैं, यहाँ पे भी हाफ कर सकते हैं, या फिर यहाँ पे आप ट्रेल कर लीजिए स्टॉप लॉस, वेट देखिए सिनेरियो को और यहाँ पे अपनी फुल पोजीशन बुक कर लीजिए। अगर आप पुट बाय करते हैं तो कौन सी करनी चाहिए, तो मैं कहीं ना कहीं प्रेफर करूंगा कि आप मंथली पुट बाय कीजिए। तो जब आप एक पोजिशनल ट्रेड लेते हैं ऑप्शन में तो उस टाइम पे मंथली पुट कहीं ना कहीं ज्यादा अच्छी रहती है एज कंपेयर टू वीकली, क्योंकि वीकली में टाइम डिके ज्यादा होगा, प्लस आपको नहीं पता क्या पता वो जो मूव आनी है वो उसके बाद आए, उस टाइम के बाद आए, उस वीक के बाद आए। तो मैं प्रेफर करूंगा मंथली पुट। अगर आपको पुट बाय करनी है तो मुझे लगता है ये एक अच्छी पुट होगी फिफ्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड की पुट। अगर आप इसको बाय करते हैं, let's suppose आपका फर्स्ट टारगेट आ गया फोर फिफ्टी के आसपास, तो उस टाइम पे ये पुट आपकी इजीली अराउंड चली जाएगी 250 के आसपास। तो मींस 189 वाली पुट आपको 250 260 तक चली जाएगी इजीली। अगर आईवी इंक्रीज हो गया, अगर मतलब विक्स इंक्रीज हो गया, फिर हो सकता है ये 270 280 तक भी चली जाए। जब मार्केट ये नीचे वाले लेवल तक आ जाएगी, मींस आपने जो हमने टारगेट डिसाइड किया था कि 15,000 के आसपास आ गई, तो उस टाइम पे तो आप इमेजिन करना ही मुश्किल है कि ये ऑप्शन कितनी ज्यादा ऊपर चली जाएगी। ये ऑप्शन इजीली आपकी 500 तो इन दी मनी इजीली हो जाएगी, 500 तो पक्का ही है क्योंकि इसकी इंट्रिंसिक वैल्यू 500 हो जाएगी। तो हो सकता है अगर टाइम मतलब टाइम पड़ा हुआ उस टाइम तक तो ये 550 600 तक भी हो सकती है। So this is my suggestion for you to buy a positional put. कब करनी चाहिए बाकी आप अपना एनालिसिस कीजिए प्रॉपरली और उसके अकॉर्डिंग देखिए। चलिए अब bank Nifty की बात करते हैं कि वहां पे आप कब पोजिशनल पुट बाय कर सकते हैं। तो bank Nifty में भी कुछ ऐसा सिनेरियो, यहाँ पे एक इन्वर्टेड कप एंड हैंडल बना, जो अगर मार्केट इस लेवल को ब्रेक करेगी दैट इज 33,000 लेवल, तो आप इसको स्पेस दे दीजिए। अगर 33,000 लेवल है तो आप मान लीजिए 32,900, 100 पॉइंट की स्पेस दे दीजिए कि अगर 900 ब्रेक हुआ तो, क्योंकि फॉल्स ब्रेकआउट से बच जाओगे फिर आप। तो अगर 933, 2900 ब्रेक हुआ तब आप एक पुट बाय कर सकते हैं और आपका टारगेट होगा जो इसमें फर्स्ट टारगेट आपका होगा ये 32,100 लेवल ऑलमोस्ट अराउंड, और अगर उसको ब्रेक कर दिया मार्केट ने तो आपको मार्केट यहाँ तक आती हुई भी देख सकते हैं 30,500। तो सेम इसमें भी अगर आप एक पुट बाय करना चाहते हैं तो कोशिश कीजिए मंथली पुट बाय कीजिए। आप यहाँ पे अराउंड 32,500 की पुट बाय कर सकते हैं या फिर 32,000 की पुट भी बाय कर सकते हैं। उस पर आपको अगर मार्केट यहाँ पे आई तो इजीली अराउंड 50-60% का प्रॉफिट हो जाएगा। अगर मार्केट ने यहाँ तक आ गई तो आपकी ऑप्शन वो मोर देन डबल हो जाएगी इजीली, क्योंकि अगर आप 32,000 की पुट बाय करेंगे तो यहाँ तक आते हुए मार्केट वो 1500 की तो इजीली हो जाएगी। तो this is the plan for put buying in a positional way, but conscious रहिए अगर मार्केट ने इस लेवल को ब्रेक कर दिया अपसाइड मींस 33,300 को ब्रेक कर दिया, फिर आप उसको एग्जिट कर दीजिए। आपका स्टॉप लॉस बहुत छोटा होगा लेकिन आने के लिए बहुत कुछ है। So thank you everyone, thank you so much for joining me. अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो उसे लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आने वाली वीडियो मिस ना हो इसलिए आप बेल नोटिफिकेशन को भी दबा सकते हैं। Bye bye.